वेलकोम इव्रीवन दूस एन अरिफ रम मसल क्लीनिक इन थ्स एपिसोड वेला डिस्कस्ट्स एपिसोड में हम डिस्कस्ट्स करेंगे राव टो ग्रोमा सभाव अपपर चेस्ट बट वीडियो श्रेट करने के पहले आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अगर आपने फॉलो नहीं किया तो यहां लिंक आ रहा होगा वहां जाके जरूर फॉलो करेंगा रोज के रोज फिटनेस और लाइफस्टार रिलेटेड पोस्ट हमाँ पर अपलोड करता हूँ जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा साथी में अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं म आज कल बूम चल रहा है सबको चाहिए कि बहुत अमेजिंग अपर चेस्ट हो कि जब भी वो डीपनेक टीशिट पहने या शिर्ट पहने जिससे उनकी अपर चेस्ट ज्यादा अच्छी दिखें इस वजह से मुझे बहुत सारे डीम साय हुए है कि सर स्पेशिली अपर चेस करना पड़ेगा तो आपको एक्स्ट्रा वकाउट करना पड़ेगा साथी में बहुत अच्छा से अपना डायेट प्लानिंग करना पड़ेगा सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि आपको श्रेट करना है या फिर गेन करना है या तो गेनिंग करेंगे तो आपको जो से रेस्ट लेना है अच्छी स्लीप लेना है ताकि आपके जो मसल आपने ब्रेक किये हुए है वह अच्छे से रिकवर हो सके और अगर आपके पास कुछ सप्लिमेंटेशन के ऑप्शन है तो वह भी साथ में जरूर यूज करिएगा जिससे अमेजिंग रिजल्स मिलेंगे अब एक चीज बात कर लेते हैं बहुत सारे लोग यह गलती करते हैं कि जब भी वह इंकलाइन बेंच प्रेस या फिर अपर चेस्ट के लिए कोई भी कराते हैं तो आपके चेस्ट होने की जगार आपके शू Civし में आता है आपको इंजरी हो सकती है या फिर आप अपने शूडr को ज़ड़ा इंवाफ करके लिए ना कि अपने चैस्ट को तो प्रोपर तरीके करते हैं सबसे पहले आप जैसे जिम में जाते हैं अच्छा से warm-up करिए जब भी आप चैस्ट का workout करते ह। आपके shoulder involved होते हैं और अगर अच्छा सा उसको rotate करके अगर warm-up नहीं किया तो इन future आपको shoulder injury जरी हो सकती है तो पुश अप से नौ लगाई है मोबिलीटी अच्छे से करिए तब जाके पहला वकाउट करिए तो मेरे इसाब से सबसे पहले मैं केबल क्रॉस करना पसंद करता हूं ज्यादा तर लोग डायरेक्ट जाके कंपाउंड मुमेंट करते हैं लेकिन मुझे पसंद है कि यह डिकलाइन का वकाउट है लेकिन इससे आपकी अपर चेस्ट अच्छी होती है जब आपने निरवोट चार से पास से लगा लिए और आपका ब्लट फ्लो बढ़ गया और आप बड़े वकाउट लगाने के लिए तैयार है तो उसके बाद जो सेकेंड वकाउट रहे है लेकिन इगो लिफ्टिंग मत करिएगा गाईस बहुत सारे लोग गल्दी करते हैं और इन फ्यूचर उनको इंजरीज होती है जब आपका इंकलाइन बेंच प्रेस हो गया तो जो थर्ड रैंक का वकाउट है उसमें आपको क्या करना है आपको डंबल प्रेस लगाने है एक चीज़ बता दो अगर आपको अच्छे से ग्रो करना है तो फुल रेंज में वकाउट करिएगा इसके भी आप तीन से चार सेट आप लगा सकते हैं और रिपिटिशन वाइस सारे वकाउट के रिपिटिशन अगर आप जाधा वेट मारते है तो नियर बाओ 12 रिपिटि दो नहीं बहते हैं अब देखेंगे और नहीं करते हैं अगर आप अपने सक्रेडियों में ये add करेंगे तो आप देखेंगे आपके upper chest next level का हो गया तो जैसे हम लोग bench press करते हैं तो आपको reverse grip पकड़नी पड़ेगी आपको वीडियो में दिख रहा होगा तो इसके भी 3-4 set ले लीजिए अब last में आपको क्या करना है आपको close grip प्रेस करना है जैसे या तो आप dumbbell से भी कर सकते हैं या तो आप plate से भी कर सकते हैं इससे भी बहुत amazing result मिलेगा आपके upper chest को तो ये रहे मेरे 5 best exercises to grow your upper chest बहुत ही easy तरीका है अगर आपका upper chest बहुत ज़ादा weak है तो week में दो बार ये repeat कर सकते हैं लेकिन एक चीज़ अगेन बता दू कि proper rest होगा, proper तरीके से आपका nutrition होगा, तभी आपका body grow होगा, चाहे हो upper chest हो arms हो, shoulder हो या फिर कोई भी muscle हो, तेज़ वज़े से proper तरीके से आप workout लगाए और rest भी proper तरीके से लीज़े और साथ ही में nutrition भी proper तरीके से follow करिए, और इसके बारे में आपको ज़्यादा कुछ जानना है तो please comment section में comment करिए और मुझे इंस्टा पे follow करिए, यहाँ link आ रहा होगा, वहाँ जाके आप direct question पूस सकते, साथ ही में जो red color का subscribe वाला बटन है, उसे प्रेस कर दीजिए, बाजी वाला जो बेल इकन है, उसे प्रेस कर दीजिए hope you like this video, if it did then please like, share, subscribe by YouTube channel keep pumping, step last